आज एक ऐसा एडजस्टमेंट करेंगे जिसका नाम है हमारा फाइनल अकाउंट का ही है, loss by fire. Adjustment number कौन सा है अगर आपको याद हो थोड़ा तो बताओ,
बारह।
बारह या तेरह? तेरह,
हाँ तेरह है।
थर्टीन, ठीक है।
हाँ।
अब loss by fire का मतलब पहले समझेंगे। अब loss by fire का मतलब है नुकसान, तो लॉस का मतलब नुकसान, और नुकसान है तो जाहिर सी बात है कहां जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में, ठीक है ना। बाय फायर, अब नुकसान आग लगने की वजह से हो गया, लेकिन मैंने यहां पे ये नहीं लिखा कि नुकसान क्या हुआ। हो सकता है गुड्स हो गया हो, हो सकता है एसेट्स भी हो गया हो, है ना। तो यहां पे कुछ भी हो सकता है आपका, या तो गुड्स या तो एसेट्स, लेकिन मैक्सिमम केस रहेगा गुड्स को लेके, ठीक है। अब बात करते हैं सर ये loss by fire क्या ऐसे ही हमारा नुकसान तो और भी बहुत सारी चीजों की वजह से होता है, जैसे कि लॉस बाय थेफ्ट, ठीक है ना, ऐसा ही हो सकता है लॉस बाय फ्लड, ऐसा ही हो सकता है लॉस बाय अर्थक्वेक, है ना। तो सर इससे जो नुकसान होगा, तो ये नुकसान आप देख रहे हो, जो जितने भी मैंने नुकसान का नाम लिया है, ये सारा का सारा नुकसान पता है कौन सा है? अगर आप ध्यान से सोचो तो ये सारा का सारा नुकसान है जो कि रेगुलर नहीं होता,
हाँ सर, कभी कभी। कभी कभी।
कभी-कभी होता है। तो ऐसे लॉसेस को ना हम पता है कौन सा लॉस कहते हैं, एबनॉर्मल लॉस। एबनॉर्मल बोलते हैं ना, ये तो एबनॉर्मल तरीके से बिहेव कर रहा है, मतलब एकदम अजा-, अजीब सा, तो एकदम अजीब सा अचानक से कोई नुकसान हो जाना, उसको बोलेंगे एबनॉर्मल लॉस, ठीक है। तो हमारा टॉपिक है loss by fire, loss by theft, और इसी लॉस से बचने के लिए हम क्या करते हैं पता है, हम ना इंश्योरेंस करवा लेते हैं गुड्स का, गुड्स का इंश्योरेंस कराते हैं। अब इंश्योरेंस कराने का पर्पस तो यही है ना, अगर इंश्योरेंस हमने करा रखा है तो फिर यहां पे एक बेनिफिट होता है कि अगर ऐसा नुकसान होता है तो हमारे ऊपर ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, इंश्योरेंस कंपनी हमें पैसे दे देता है, है ना। तो देखते हैं, तो यहां पे तीन केसेस हो सकते, दो केसेस बेसिकली हो सकता है। सर दो केसेस कौन-कौन से होंगे? दो केसेस हमारे हो सकते हैं कि हमने गुड्स का या एसेट्स का इंश्योरेंस करवा रखा होगा, मैंने इंश्योरेंस करवाया होगा या तो नहीं करवाया होगा, या तो नॉट इंस नॉट इंश्योरेंस या नॉट इंश्योर्ड, या तो हमने इंश्योरेंस करा रखा होगा, इंश्योर कर रखा होगा, ठीक है सर। जब इंश्योरेंस नहीं करवा रखा होगा तो क्या हमें इंश्योरेंस कंपनी क्लेम देगा?
नहीं।
नहीं देगा, क्योंकि इंश्योरेंस ही नहीं है तो क्लेम भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे देखा जाए, एग्जाम्पल भी मैं इसी में ले लेता हूँ। यहाँ पे जब अगर आपको एडजस्टमेंट में होगा तो दो जगह एंट्री चली जाएगी सर, दो जगह जाएगी, क्योंकि ये सारी बातें एडजस्टमेंट की ही मैं बता रहा हूँ। दो जगह कहाँ कहाँ जाएगी, एक तो नुकसान हो गया तो प्रॉफिट एंड लॉस के
Debit side.
डेबिट साइड, ये तो पक्का है, आएगा ही आएगा। सर क्यों आएगा? नुकसान है, खर्चा है। दूसरा, अब नुकसान क्या हुआ ये देखो, अगर गुड्स हुआ नुकसान तो सीधा इंपैक्ट पता है किस पे पड़ेगा?
Goods. Capital
परचेज पे। जब कभी भी दुनिया में याद रखना, जब कभी भी गुड्स का लॉस होता है या हमारे पास से गुड्स निकलता है सेल को छोड़ के, सीधा फर्क किस पे डाल देना? परचेज पे। प्रोपराइटर ने गुड्स निकाल लिया, कहां फर्क पड़ता है? परचेज पे। गुड्स फ्री सैंपल में बांट दिए, कहां पर फर्क पड़ता है? परचेज पे, क्योंकि हमारा परचेज क्या हो जाता है? कम हो जाता है ऐसे सिचुएशन में, ठीक है ना। तो दूसरा क्या हो सकता है, अगर गुड्स का लॉस होता है तो लेस फ्रॉम, लेस फ्रॉम कहां से करेंगे बताओ?
Purchase से।
परचेज से। परचेज कम होगा, समझ में आ रहा है परचेज क्यों कम होगा? या फिर अगर एसेट्स का नुकसान होगा तो लेस किससे कर देंगे? फ्रॉम, जैसे मान लो फर्नीचर जल गया, पहले चार कुर्सी थी हमारे पास, एक जल गया, कितनी बची?
तीन।
तो फर्नीचर कम हो जाएगा ना, तो या तो फिर लेस फ्रॉम किससे कर देंगे? समझ में आया नहीं आया?
Yes sir.
अगर परचेज से कम करोगे तो बताओ परचेज कहां लिखते हैं हम?
ट्रेडिंग में।
ट्रेडिंग में चले जाएंगे। और एसेट से कम करेंगे तो कहां पे?
Balance sheet.
यानी मैं loss by fire बोल रहा हूं, या तो आपका गुड्स हो सकता है या फिर आपका हो सकता है एसेट। और ये सिर्फ फायर की बात नहीं, अगर लॉस बाय थेफ्ट भी हुआ तो ट्रीटमेंट यही होना है, लॉस बाय अर्थक्वेक भी हुआ तो ट्रीटमेंट यही होना है। फिर से दोबारा देखिए, आपका गुड्स जल गया तो एक तो आपका नुकसान हो ही गया तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, अब गुड्स जला है तो लेस किससे कर दीजिए?
Purchase.
परचेज से, ठीक है, या फिर लेस किससे कर दीजिए?
Asset.
एसेट से। अब बताइए यहां पे दो प्राइस दे रखा होगा, मान लो मार्केट प्राइस और कॉस्ट प्राइस दोनों दे दे, तो कौन सा प्राइस कंसीडर करेंगे?
Cost price
आप एक चीज ध्यान रखना, सिर्फ क्लोजिंग स्टॉक में कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा? लोअर। सिर्फ क्लोजिंग स्टॉक में लगेगा लोअर, और दुनिया के कितने भी कॉन्सेप्ट आपके सामने आ जाए हमेशा आएगा कॉस्ट प्राइस। एक बार दिमाग के अंदर ये चीज आपको रखना है। सिर्फ क्लोजिंग स्टॉक पे कौन सा लगेगा? विच एवर इज लोअर, जो लोअर होता है वो रहता है, और बाकी सभी में क्या रहेगा? Cost price. एग्जाम्पल देखिए सर, एग्जाम्पल क्या होगा, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। हमारा गुड्स डिस्ट्रॉयड हुआ, डिस्ट्रॉयड हुआ रुपीस पांच हजार का, ठीक है ना। अब बताओ यहां पे कोई इंश्योरेंस क्लेम मिलेगा क्या? इंश्योरेंस क्लेम, क्लेम का मतलब बता सकते हो क्या होता है?
पैसे मिलना।
पैसे मिलना। क्लेम का मतलब पैसे मिलना, इसको समझते हैं क्लेम का मतलब पैसे मिलना। अब जैसे मान लो आपकी दुकान में आग लग गई, अगर किसी की दुकान है तो बुरा मत मानना कि आपके आग लग गई दुकान के अंदर, और दुकान में आग लगने के बाद आपने इंश्योरेंस करा रखा है, तो आप पता है कि आराम से बैठेगा, अरे जलने दो, इंश्योरेंस है, क्या दिक्कत है, जलने दो उसको, तो इंश्योरेंस कंपनी तो क्लेम दे ही देगा। या थोड़ा बहुत बुझाओगे, अगर बुझा भी दिया आपने आग को, आपने आग, आ, फायर के ऊपर कंट्रोल भी कर लिया, तो टेंशन नहीं है आपको, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी क्या दे देगी आपको? पैसा दे देगी। अब इंश्योरेंस कंपनी आपके पास आएगी तो बताओ कैसे आएगी? अटैची में नोट लेके आएगी आपके पास?
पहले देखने आएगी।
पहले देखेगी, देखने के बाद उसको देखे, देखा जाएगा कैसे आग लगने की वजह क्या है, क्या जानबूझ के इसने तो नहीं लगा दिया, कहीं पता चला एक्सपायरी गुड्स रख दिया एक कोने में और वहां माचिस मार दिया, इसने आग लगा दिया और हमसे क्लेम ले रहा है ये। तो वो सब चीज चेक करेगी, चेक करने के बाद वो वैल्यूएशन लगाएगी उसका। वैल्यूएशन लगाने के बाद बोलेगी हाँ हम आपको इतने पैसे दे देंगे। ऐसा नहीं कि चेक करने के बाद फटाफट नोट गिन के आपको दे दिया, ऐसा नहीं होता। तो आपको जो पैसा है वो टाइम देगा, दस दिन, बीस दिन, पंद्रह दिन, एक महीना। तो इंश्योरेंस क्लेम आपको हैंड टू हैंड नहीं मिलता, थोड़े दिनों के बाद मिल जाता है। जब थोड़े दिनों के बाद मिलता है तो ये हमारे लिए एसेट्स होता है, जब कोई चीज मिलने वाला होता है, ठीक है। यहां तो इंश्योरेंस क्लेम मिलेगा नहीं, क्योंकि हमारा कॉन्सेप्ट क्या है, इंश्योरेंस गुड्स का हो नहीं रखा है। तो सिंपल सी बात है, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में आ जाएगा। कितना आ जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में? बोलो पांच हजार रुपए। और किसमें से, परचेज में से माइनस हो जाएगा कितने? पांच हजार। सिंपल। अगर मैं यहां ब्रैकेट में लिख दूं मार्केट प्राइस छह हजार, तब भी कितना माइनस होगा? अगर मैं मार्केट प्राइस लिख दूं चार हजार तो कितना माइनस होगा? चार हजार लिख दूं तो पांच हजार ही होगा भाई। हमेशा कौन सा प्राइस लेना है? कॉस्ट प्राइस लेना है, समझे बात। अगला इंश्योरेंस करा रखा है। अब इंश्योरेंस करवा रखा है तो यहां पे दो सिचुएशन क्रिएट होता है सर। दो सिचुएशन कौन कौन सा होगा? या तो इंश्योरेंस क्लेम आपको देगा फुल, यानी पूरा पैसा, फुल क्लेम दे देगा। एक लाख रुपए का आपका सामान डिस्ट्रॉयड हुआ, गुड्स आपका जलता है तो आपको इंश्योरेंस कंपनी कितना दे देगा? पूरे एक लाख। या हो सकता है आपको कितना दे,
कुछ पैसा
पार्टली। अब पार्टली में क्या हो सकता है, थर्टी, फोर्टी, सिक्सटी, हमेशा हमें पूरा तो नहीं मिलता, कितना मिलता है हमेशा पार्टली मिल जाता है हमें, ठीक है ना। हमेशा क्या मिलेगा, पार्टली मिलेगा। तो अब देखते हैं भाई फुल क्लेम के अंदर क्या होगा। दो जगह एडजस्टमेंट है तो दो जगह तो जाना ही जाना है कम से कम। तो दो जगह सर, एक तो हो जाएगा हमारा लेस फ्रॉम, बताइए अगर मेरा इंश्योरेंस क्लेम मिलता है तो परचेज कम होगा या नहीं होगा? दिमाग लगाओ। अगर गुड्स डिस्ट्रॉयड हो गया और इंश्योरेंस का क्लेम हमें पूरा मिल रहा है क्योंकि हमने इंश्योरेंस करवा रखा है, तो बताओ हमारा परचेज कम होगा या नहीं होगा? सोच में पड़ गया, अरे आग लग गया तो कम ही हो गया ना। अब गुड्स को थोड़ी पता इंश्योरेंस से मैं नहीं जलूँगी, गुड्स को ये थोड़ी ना है भाई, चाहे आपका इंश्योरेंस हो चाहे ना हो, आपका परचेज तो कम हो ही गया। अब आपको इंश्योरेंस कम क्लेम मिल जाएगा, मिला नहीं है, फ्यूचर में मिल जाएगा, तो ये आ जाएगा एसेट्स में, ठीक है, एज अ इंश्योरेंस क्लेम के नाम से। किस नाम से लिखोगे? क्या प्रॉफिट एंड लॉस में गया? क्या प्रॉफिट एंड लॉस में गया इसमें? नहीं गया, क्योंकि पूरा क्लेम मिला। देखो ना एग्जाम्पल आप, मेरा गुड्स डिस्ट्रॉयड हुआ, जो गुड्स डिस्ट्रॉयड हुआ वो पाँच हजार रुपए का, क्लेम कितने का मिल गया बोलो? अरे भाई फुल वाले में है तो दिमाग लगाओ ना, गुड्स डिस्ट्रॉयड हुआ कितने का? पाँच हजार का, क्लेम कितने का मिला? पाँच का ही मिला होगा। जब पाँच का मिला तो नुकसान कितना है हमारा, प्रॉफिट एंड लॉस में कितना जाएगा? जीरो, क्योंकि नुकसान ही नहीं है। तो एक कहां चले गया हमारा परचेज में से?
लेस हो गया।
माइनस, परचेज में से क्या हो गया? लेस। दूसरा क्या हो गया?
एसेट्स में
एसेट्स में चला गया, क्योंकि ये पैसा हमें बाद में मिल जाएगा। समझ में आई बात? अगर फर्नीचर वगैरह जलता तो हम क्या करते? लेस फ्रॉम फर्नीचर, यानी एसेट्स में से माइनस हो जाता फर्नीचर, और दूसरा एक और एंट्री एसेट्स में ही आ जाता, किस नाम से?
फर्नीचर
इंश्योरेंस क्लेम के नाम से। पार्टली की बात कर लेते हैं, पार्टली का देख लेते हैं एक बार। पार्टली में क्या होगा? दो पार्ट में जाएगा ये, ठीक है, दो पार्ट में जाएगा।
पीएनएल में
तीन पार्ट में जाएगा बल्कि ये। सर तीन पार्ट में क्यों? एग्जाम्पल देखो फिर आगे आप आंसर देना। गुड्स जो था,
परचेज और क्लेम।
गुड्स कितने का डिस्ट्रॉयड हुआ बताइए? पाँच हजार का। और क्लेम बताओ मुझे जो मिला ना वो मिला तीन हजार। अब बताइए
दो हज़ार लॉस हो गया।
दो हज़ार
दो हजार क्या हो गया, यानी यहाँ प्रॉफिट एंड लॉस एक्टिव हो जाएगा।
लॉस।
ठीक है, अब बताओ लेस करेंगे एक तो हम किससे, परचेज से।
परचेज से और डेबिट साइड में जाएगा कैंडल में।
सर लेस परचेज से कितना करेंगे बताइए?
परचेज पाँच हज़ार करेंगे।
पाँच हज़ार।
पूरे पाँच हजार। नुकसान तो जल गया ना, पाँच हजार का नुकसान तो। दूसरा प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें, प्रॉफिट एंड लॉस में कितना दिखाएँगे?
लॉस दो हज़ार हुआ है।
लॉस कितने का हुआ?
दो हज़ार। दो हज़ार।
दो हजार। प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में क्रेडिट में?
डेबिट।
डेबिट में जाएगा। अब बताइए एसेट्स में कितना चला जाएगा?
तीन हज़ार।
बैलेंस शीट में पहुँच जाएगा, एसेट्स में।
तीन हज़ार।
समझ में आई बात आपको?
यस।
तीन हजार।
आ रहा ये क्या हुआ क्या पता है।
एग्जामिनर ना आपके दिमाग से खेलेगा, और कैसे खेलता है अभी मैं भी खेलना चाहता हूँ एक बार, ठीक है। मान लेते हैं आप बताना क्या इतना सब कुछ सीख लिया आपने, ये सारा समझ में आया ना आपको? हंड्रेड परसेंट चेक करते हैं, टेस्ट करते हैं। अकाउंटिंग ईयर मेरा है
थर्टी फर्स्ट एक अप्रैल को स्टार्ट होता है।
हमारा एक चार दो हजार बीस से इकतीस तीन दो हजार इक्कीस तक, है ना। ये मेरा साल है जहाँ के लिए हमें एक साल के लिए अपना profit and loss balance sheet बनाना है। और मेरा गुड्स डिस्ट्रॉयड रुपीस पाँच हजार ऑन एक चार दो हजार इक्कीस and insurance claim
तो अगले साल का होगा।
receive rupees four thousand, ये आपको एडजस्टमेंट दे दिया, ठीक है। इसका ट्रीटमेंट जो बच्चे ऑनलाइन है, जो बच्चे ऑफलाइन है, इसका ट्रीटमेंट बता दीजिए।
सर इसकी एंट्री नहीं होगी तो ये अगले साल हुआ है ना डिस्ट्रॉय।
और कोई दिमाग लगाइए, हाँ जी दिमाग लगाइए, इसका एडजस्टमेंट क्या होगा? कौन से वाला केस लग रहा है इस पे?
सर इसमें होगा ही नहीं क्योंकि आ, हम हमारा टाइम तो है ना।
हाँ बिल्कुल सही, इसका एडजस्टमेंट नहीं होगा भाई, नहीं होगा।
होगा ही नहीं।
बच्चे क्या करते हैं, देखते हैं डेट को ध्यान नहीं देते, क्या करते हैं पाँच हजार और पाँच हजार के बाद चार हजार, एक हजार पक्का आता है भाई, पाँच हजार फटाफट माइनस ये। एग्जामिनर आपको धोखा देगा और पक्का देगा, आपके बुक में भी क्वेश्चन है जहाँ धोखा दे रखा है। तो इस एडजस्टमेंट को करना ही नहीं करना, नहीं करना, कितना भी मन करे तो नहीं करना। कौन करेगा? अगले साल होगा, अगले साल जो बच्चे आएंगे वो करेंगे, आपके लिए तो नहीं होगा, ठीक है ना। समझ में आई बात आपको? तो ये था हमारा loss by fire. अब देखो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में मैंने लिखा है, तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में किस नाम से लिखोगे पता है? एक नाम भी तो पता होना चाहिए आपको। पता चल गया प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में चला जाएगा 5000, लेकिन ये तो पता ही नहीं है कि आप किस नाम से लिखोगे, तो loss by fire के नाम से लिखोगे। अगर लॉस बाय थेफ्ट हुआ तो लॉस बाय थेफ्ट जिस वजह से होगा उसके नाम से प्रॉफिट एंड लॉस में लिखा जाएगा, ठीक है। चलिए फटाफट से एक बार इसको नोट करिए, फिर हम चलते हैं अगले एडजस्टमेंट पे। सिंपल सा एक और एडजस्टमेंट है, काफी इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है ये। बिल्कुल सही, हम इस साल शो नहीं कर।